आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। सबसे पहले बुलेटिन के मुख्य समाचार। राज्य सरकार ने विधानसभा में पेश किया तृतीय अनुपूरक अनुमान, ऊर्जा सब्सिडी योजनाओं के लिए सबसे ज्यादा छह हजार करोड़ का प्रावधान। ओल्ड पेंशन स्कीम लागू करने को लेकर मुख्य विपक्षी दल कांग्रेस ने सदन से किया वॉकआउट। प्रदेश में लाडली बहना योजना में 25 मार्च से भरे जाएँगे आवेदन, मुख्यमंत्री ने की तैयारियों की समीक्षा। और प्रदेश में एक बार फिर मौसम में बदलाव, राजधानी भोपाल और रायसेन में बारिश। अब समाचार विस्तार से। राज्य विधानसभा में कल राज्य सरकार ने वित्त वर्ष 2022-23 का अपना तृतीय अनुपूरक अनुमान पेश किया, जिसमें सोलह हजार करोड़ से अधिक का प्रावधान किया गया है। सबसे ज्यादा ऊर्जा सब्सिडी योजनाओं पर छह हजार से ज्यादा राशि खर्च की जाएगी। बजट पर आज सदन में चर्चा के लिए समय निर्धारित किया गया है। वित्त मंत्री जगदीश देवड़ा ने बताया कि पेश किए तृतीय अनुपूरक बजट में कुल सोलह हजार तीन सौ उनतीस करोड़ का प्रावधान किया गया है, जिसमें से राजस्व मद में चौदह हजार आठ सौ बयालीस करोड़ और पूंजीगत मद में एक हजार चार सौ सत्तासी करोड़ से अधिक राशि का प्रावधान है। बजट में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के लिए एक हजार तीन सौ चौबीस करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। ग्रामीण विकास विभाग अंतर्गत प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए एक हजार तेरह करोड़ और संबल योजना में छह सौ छत्तीस करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। राज्य सरकार ने कल राज्य विधानसभा में बजट सत्र के दौरान विपक्ष को जवाब दिया कि प्रदेश में ओल्ड पेंशन स्कीम ओपीएस लागू करने के लिए फिलहाल कोई प्रस्ताव नहीं है। इसको लेकर मुख्य विपक्षी दल कांग्रेस ने सदन से वॉकआउट किया। प्रश्नकाल के दौरान कांग्रेस विधायक जानना चाह रहे थे कि प्रदेश में ओपीएस लागू करने के लिए सरकार के पास कोई प्रस्ताव विचाराधीन है या कर्मचारी संगठनों ने कोई मांग पत्र दिया है। इस पर वित्त मंत्री जगदीश देवड़ा ने बताया कि सरकार के पास ऐसा कोई प्रस्ताव विचाराधीन नहीं है। उन्होंने कहा कि राज्य शासन आवश्यक सभी तथ्यों का उचित विश्लेषण करते हुए निर्णय लेगा। इस जवाब से संतुष्ट नहीं होते हुए विपक्ष ने सदन से वॉकआउट कर दिया। स्कूल शिक्षा एवं सामान्य प्रशासन राज्य मंत्री इंदर सिंह परमार की अध्यक्षता में कल विमानन विभाग की विभागीय परामर्शदात्री समिति की बैठक हुई। बैठक में बताया गया कि प्रदेश में बावन में से तीस जिलों में विमानतल और हवाई पट्टियाँ उपलब्ध हैं। इंदौर, ग्वालियर, भोपाल, खजुराहो और जबलपुर में भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के हवाई अड्डे हैं। तेरह शासकीय हवाई पट्टे रतलाम, नीमच, उज्जैन, मंदसौर, बालाघाट, छिंदवाड़ा, उमरिया, रीवा, शिवपुरी, सागर, गुना, सिवनी और दतिया को पायलट प्रशिक्षण, एरोस्पोर्ट्स और अन्य उड्डयन गतिविधियाँ संचालित होंगी।
सामाजिक न्याय एवं दिव्यांगजन सशक्तिकरण मंत्री प्रेम सिंह पटेल ने बताया है कि मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना में अब तक पांच लाख तैंतीस हजार से अधिक हितग्राहियों को लाभान्वित किया गया। राज्य सरकार द्वारा इस पर एक हजार दो सौ तिरासी करोड़ रुपए खर्च किए गए। मुख्यमंत्री निकाह योजना में पचपन हजार हितग्राहियों को लाभ मिला है। प्रदेश में गुणवत्तायुक्त स्कूली शिक्षा के लिए अब प्राथमिक कक्षाओं के शिक्षकों को टैबलेट की सुविधा दी जा रही है। प्राथमिक स्तर के शिक्षक इन टैबलेट्स का उपयोग कक्षा शिक्षण के साथ ही ऑनलाइन शिक्षण और प्रशिक्षण जैसे कार्यों में करेंगे। मध्यप्रदेश में समग्र शिक्षा अभियान की टीचर्स रिसोर्स पैकेज योजना के अंतर्गत प्राथमिक स्तर के सभी शिक्षकों के लिए टैबलेट क्रय के लिए प्रति शिक्षक दस हजार रुपये का बजट राज्य शिक्षा केन्द्र के द्वारा मंजूर किया गया है।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot com पर या ए I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। प्रदेश में शुरू हुई नई योजना लाडली बहना के लिए आवेदन 25 मार्च से भरे जाएंगे। योजना को लेकर कल मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बैठक की। बैठक में बताया गया कि लाडली बहना योजना का लाभ प्रदान करने के लिए पात्र बहनों का ई केवाईसी से जुड़ा कार्य पूरा किया जा रहा है। इसमें मंदसौर, उज्जैन, राजगढ़, बालाघाट और इंदौर पहले पांच नंबर पर है। तैयारियों को लेकर बताया गया कि 10 जून से पात्र बहनों को हर महीने एक हजार रुपये मिलना शुरू हो जाएगा। मुख्यमंत्री ने कल एक अन्य बैठक अप्रैल महीने में होने वाले सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम सम्मेलन को लेकर की। सम्मेलन में मध्यप्रदेश में निर्यात संवर्धन, सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम के लिए वित्तीय समाधान के नए आयाम विषय पर चर्चा के साथ समानांतर सत्र भी होंगे। श्री चौहान ने तीसरी बैठक रबी उपार्जन कार्य के लिए की गई तैयारियों को लेकर की। नगरीय विकास और आवास मंत्री भूपेन्द्र सिंह ने बताया है कि प्रदेश के सभी 413 निकायों के संबंधित अधिकारियों का call before you dig app पर पंजीयन कर लिया गया है। ये ऐप दूरसंचार मंत्रालय द्वारा विकसित किया गया है। ऐप में संपत्ति मालिक और एजेंसियों का पंजीकरण किया जाना है। मध्यप्रदेश देश का पहला राज्य है जहां सभी नगरीय निकाय इस ऐप को पंजीबद्ध हो चुके हैं। पशुपालन और डेयरी मंत्री प्रेम सिंह पटेल की अध्यक्षता में कल हुई पशुपालन विभाग की परामर्शदात्री समिति की बैठक में बताया गया कि प्रदेश में एक अप्रैल से पशु एम्बुलेंस सेवा शुरू होगी। पशुपालन विभाग ने एम्बुलेंस में एक डॉक्टर, एक कम्पाउंडर, एक ड्राइवर सहित कॉल सेंटर के लिए एक हजार दो सौ अड़तीस लोगों को रोजगार से जोड़ा है। दस गौशालाओं को जोड़कर एक गौ वंश वन विहार बनाने पर भी जोर दिया गया।
बात करेंगे मौसम की। मध्यप्रदेश में एक बार फिर मौसम में बदलाव आया। कल शाम भोपाल, सीहोर और रायसेन में बारिश हुई। प्रदेश में पाँच दिन के अंदर बारिश के दो सिस्टम बन रहे हैं। एक सिस्टम मंगलवार से एक्टिव हो गया। इस वजह से ग्वालियर, छिंदवाड़ा, सागर और सिवनी में भी बारिश हुई, जबकि कुछ अन्य जिलों में बादल छाए हैं। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार आज से एक और मजबूत सिस्टम बन रहा है। इससे अगले 24 घंटे में भोपाल, इंदौर, उज्जैन, ग्वालियर, चंबल, नर्मदापुरम, रीवा, शहडोल, सागर और जबलपुर संभाग में कहीं तेज तो कहीं हल्की बारिश होने के आसार हैं। 19 मार्च तक बारिश, ओले गिरने और तेज आंधी चलने की संभावना है। 20 मार्च को ग्वालियर, नर्मदापुरम, रीवा, शहडोल, सागर और जबलपुर में मौसम बदला हुआ रह सकता है। मुरैना में मंगलवार की शाम बारिश के साथ हुई ओलावृष्टि से सरसों और गेहूँ की फसलें प्रभावित होने की जानकारी सामने आई है। जिले के एक दर्जन से अधिक गाँव ओलावृष्टि की चपेट में आए हैं। फसल नुकसान का आकलन करने कलेक्टर अंकित अस्थाना ने राजस्व टीम गठित की है। उन्होंने स्वयं भी राजस्व टीम के साथ ग्राम पंचायत ताजपुर में ओलावृष्टि का निरीक्षण किया। अब कुछ समाचार संक्षेप में। भोपाल डिवीजन ऑफ्थेल्मिक सोसाइटी के अध्यक्ष डॉक्टर गजेंद्र चावला ने बताया कि विश्व ग्लोकोमा सप्ताह के अंतर्गत आज राजधानी भोपाल में ग्लोकोमा रथ का आयोजन किया जा रहा है। इस दौरान जन सामान्य को ग्लोकोमा के प्रति जागरूक किया जाएगा। सागर में भारतीय जीव जंतु कल्याण बोर्ड नईदिल्ली के सदस्य राम रघुवंशी की अध्यक्षता में कल गौशाला प्रबंधन की समीक्षा बैठक हुई। बालाघाट जिले के विकासखंड वारासिवनी में दो दिवसीय मिलेट्स कोदो कुटकी रागी बाजरा ज्वार आदि विषयों पर कार्यशाला आयोजित की गई। उज्जैन संभाग के आयुक्त संदीप यादव ने कल शाजापुर में मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना के क्रियान्वयन के लिए किए जा रहे डेटा कलेक्शन कार्य की समीक्षा की। आगरमालवा में कल स्वच्छ सर्वेक्षण के अंतर्गत क्षमता वर्धन कार्यशाला का आयोजन किया गया। माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्यप्रदेश के JANSAMPARK अधिकारी ने बताया कि परीक्षाओं के प्रश्न पत्र सोशल मीडिया पर लीक होने का समाचार भ्रामक है। परीक्षा नियंत्रक की अध्यक्षता में छह सदस्यीय समिति का गठन किया गया है। और देश में विद्यालयीन शिक्षा का स्तर बेहतर बनाने के लिए प्रधानमंत्री schools for rising India PM Shri के तहत देश भर के चयनित शासकीय विद्यालयों को विकसित और उन्नत किया जाएगा। सांसद शंकर लालवानी ने बताया कि इस योजना के लिए इंदौर जिले के पंद्रह विद्यालयों का चयन किया गया है। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। राज्य सरकार ने विधानसभा में पेश किया तृतीय अनुपूरक अनुमान। ऊर्जा सब्सिडी योजनाओं के लिए सबसे ज्यादा छह हजार करोड़ का प्रावधान। ओल्ड पेंशन स्कीम लागू करने को लेकर मुख्य विपक्षी दल कांग्रेस ने सदन से किया वॉकआउट। प्रदेश में लाडली बहना योजना में 25 मार्च से भरे जाएँगे आवेदन, मुख्यमंत्री ने की तैयारियों की समीक्षा। और प्रदेश में एक बार फिर मौसम में बदलाव, राजधानी भोपाल और रायसेन में बारिश। बुलेटिन में इतना ही, इजाजत दीजिए, नमस्कार।